सब्क्राइब्स कीजिए आप हमारी यूटूब चैनल देशी धावा को सब्क्राइब्स के पास बेल आइकेन को दबाएं जिससे आपके पास हमारी नई वीडियो पहुंच सके जिन्होंने हमारे चैनल को देखा है और सब्क्राइब्स कर दिया है उन्हें भूद भूद धन् परेंगे तो हम देख लेते हैं दही क्यों कैसी जमाना है यह ज्माना हैं यह 1.5 लीटर मुझे दही की जरूए थी मैंने यह ज़ए दूद को गरम कर लिया और थोड़ा सा उकाल लिया था उबाल लिया था मतलब यह उबल गया था उबलने के बादे से मैं थंदा करने रख द वोड़ा सम्ध दूद देख लेते हैं कितना है.. हाँ इतनी ही मुझी ज़रुत है.. गोनगुना रहना चाहिए दूद्ध यह हमारा दूद्ध गोनऊ है अब हम इससे कितना दही का जामन मिलाते लाएं.. इस वाली चम्मच से इस वाली चम्मज से दही का जामुन डाल रहीं, यह देड़ लीटर तूध है, तो आधा लीटर में, कभी आप अधी आधा लीटर का जमाते हैं, तो इतनी चम्मज से इतना दही आपको देना रहीगा, यह आधा चम्मज के हिसाब से दही का जामुन है, एच चम्मज, दो चम तो इसको हल्के से हाथ से एक बार से तहला देंगे और इसको बापिस से चम्मस को हटा देंगे दूद बाल रही थी इसको चलाना था इसली मैंने चम्मस रखी देंगे जमा दिया है अब इसको हम पँच घंटे के लिए ऐसे छोड़ेंगे 5ग के बाद देखी दही हमारा कैसे जमता है दोस्तों हमने 5 गड़े पहले दही का जामन डाला था और दूद को रख दिया था अब हम 5 गड़े हो गए अब हम दही को प्लेट से हटा के देखते हैं कि हमारा दही कैसे जमा है देखिए दोस्तों यह हमने पाज घंटे पहले जो दही दूख जमाया था जाम अंटाल के दही का वो इसकी कंडिशन नहीं हो और हमें लग रहा बहुत अच्छा दही जमा है देखिए उपर की जो मलाई थी वो मैंने हटाई नहीं थी वो मलाई से रहने दी थी देखिए इलने अच्छा दही जमाई हो दोस्तों आप भी दही जमाना सीख गये होंगे गर्मी के मौसम में आप दही बनाएए और इसके बहुत सारे आइटम बन जाते हैं जैसे श्री कर सकते हैं तो यह आज आपको मेरी वीडियो कैसे लगती है और आप दही बनाकर देखिए और आपका बूत दही ऐसे ही जमेगा गाढ़ा और अच्छा दही जमेगा नमस्ते गोस्तों